नमस्कार, मैं ब्रजेश राजपूत, गैस्टी न्यूज़ रूम में आपका स्वागत है। और आज हमारे साथ जो शख्सियत हैं वो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, वो हैं सर, आप प्लीज़ आइए। हमारे साथ हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश के बहुत वरिष्ठतम नेता shri suresh pachouri जी। पचौरी जी, आपका स्वागत है।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
सर, ये हमारा न्यूज़ रूम है और आपने Vistaar News के बारे में तो देखा, पढ़ा, सुना होगा।
अच्छा, मैं उस कार्यक्रम में भी आया था।
और जी, आप उस प्रोग्राम में भी आए थे लॉन्चिंग के। और हम लोग इस प्रोग्राम में यही कोशिश करते हैं कि जो हमारे लीडर्स हैं उनका काम तो जनता के सामने आता ही रहता है, मगर उनकी जो अदर साइड ऑफ पर्सनालिटी होती है, उनका जो संघर्ष होता है, उनकी जो व्यक्तित्व की खूबियाँ होती हैं, उसको हम सामने लेके आएँ। तो मेरे ख्याल से मध्य प्रदेश की राजनीति में इस वक्त कुछ गिने चुने नेता ही हैं जिनके पास इतना सुदीर्घ अनुभव है। और आपने तो उन्नीस सौ बहत्तर से पॉलिटिक्स शुरू कर दी थी। कितनी बदल गई है राजनीति?
देखिए, परिस्थितियों और समय के हिसाब से राजनीति भी बदलती रहती है। 1972 का जिक्र किया आपने, तब परिस्थितियाँ अलग थीं, आज 2024 की परिस्थितियाँ अलग हैं।
परिस्थितियाँ तो बदलती हैं, मगर नेताओं या राजनीति कितनी बदली है?
देखिए, जब मैं कह रहा हूँ कि परिस्थितियाँ बदली हैं तो उस समय की पर्सनैलिटीज़ अलग थीं। उस समय का नेतृत्व कोई भी राजनीतिक दल क्यों ना हो, जिनके हाथों में था, उनमें संबंध निभाने की क्षमता थी और वो इस बात पे यकीन रखते थे कि राजनीति में प्रतिद्वंदता तो होती है लेकिन शत्रुता नहीं होती। और पार्लियामेंट के अंदर मुद्दे जब उठाए जाते थे तो वो अपनी अपनी पार्टी के आधार पर मजबूती से उठाते थे, लेकिन पार्लियामेंट के बाद जो रिश्ते निभाते थे वो आत्मीयता भरे निभाते थे।
और यदि हम पार्लियामेंट की बात करें तो आप वो शख्सियत हैं जिन्होंने चार बार राज्यसभा से, से सांसद बने और दो बार केंद्रीय मंत्री रहे, और दोनों बार आपको मंत्रालय ऐसा मिला जो प्रधानमंत्री के निकट होता था, करीब होता था।
ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे बहुत कम उम्र में संसद में पहुंचने का अवसर मिला।
पहली बार आप सांसद किस उम्र में बन गए थे?
मैं उस समय 31 साल का था और 30 साल राज्यसभा के लिए उम्र होना ही चाहिए।
चलिए, बहुत उन्होंने एलिजिबल होते हैं और आप इकतीस साल में बन गए थे।
जब मैं मंत्री बना तो मेरे कैबिनेट मिनिस्टर खुद प्रधानमंत्री रहे, डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्टर था तो पीवी नरसिम्हा राव साहब हमारे प्रधानमंत्री के रूप में कैबिनेट मिनिस्टर रहे और जब मैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट पर्सनल बना तो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी कैबिनेट मंत्री के रूप में मेरे प्रधानमंत्री रहते हुए मंत्री रहे।
आपने दो प्रधानमंत्रियों के साथ बहुत करीब से काम किया है, पीवी नरसिम्हा राव साहब के साथ और डॉक्टर मनमोहन सिंह के साथ। क्या आप बोलेंगे सर इनके बारे में, किस टाइप की शख्सियत थे पीवी नरसिम्हा राव साहब?
देखिए, पीवी नरसिम्हा राव जी बहुत ज्ञानी रहे, हर सब्जेक्ट में वो डेप्थ में जाते थे और चूँकि डिफेंस प्रोडक्शन का मामला था तो मैंने ये पाया कि कैबिनेट में जब भी डिफेंस रिलेटेड कोई इश्यूज पे बात आई, उन्होंने फाइल खोल के नहीं देखी क्या हमारी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है, नेबरिंग कंट्रीज़ की क्या डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है, इसकी थारो जानकारी प्राइम मिनिस्टर के रूप में उनको रहती थी और India की क्या डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है इसके बारे में उनके दिमाग में एक्शन प्लान रहता था। तो बहुत विद्वान राजनीतिज्ञ वो रहे और समय पे काम करना और एक समय सीमा में जो निर्णय लेना उसे अंजाम देना, ये उनकी खासियत थी। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का जहाँ तक प्रश्न है, वो हिंदुस्तान का वर्ल्ड के जाने माने इकोनॉमिस्ट के रूप में जाने जाते हैं, एक ईमानदार पॉलिटिशियन के रूप में जाने जाते हैं। कभी भी काम में इंटरफेरेंस करने में उनकी दिलचस्पी नहीं रही। पर्सनल में जो भी मैटर आते थे एसीसी के सामने जाने वाले, कभी उन्होंने दखलंदाजी नहीं की कि किन की पोस्टिंग कहाँ होना है। इसमें आईएएस आईपीएस की होना रहती थी, पीएसयूज के चेयरमैन, बैंक के चेयरमैन के, कभी उन्होंने किसी भी नाम की सिफारिश नहीं की और ईमानदारी से काम करना ये उनकी सबसे बड़ी खासियत थी।
मगर आपको लगता है कि इन दोनों कांग्रेस की राजनीति से आए थे दोनों लोग, इन दोनों नेताओं के साथ वैसा जस्टिस हो नहीं पाया जो बड़े कद के नेता थे ये?
नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने कहा ना, हालात अलग रहते हैं, उसके हिसाब से काम करने का ढंग अलग रहता है। नरसिम्हा राव जी 91 में जिन परिस्थितियों में बने वो हालात अलग थे। मैं पार्लियामेंट्री पार्टी का सेक्रेटरी था, मुझे याद आता है किस ढंग से उनका चयन कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी के लीडर के लिए हुआ। इसी प्रकार 2004 में जब डॉक्टर मनमोहन सिंह जी बने तो तब परिस्थितियाँ क्या थीं, तो वो, लेकिन दोनों प्रधानमंत्री ने अपनी क्षमता के आधार पर, लोगों की अपेक्षाओं के आधार पर काफ़ी अच्छे ढंग से काम किया।
मगर दोनों वक्त बड़ी उथल-पुथल थी। जब पीवी नरसिम्हा राव साहब चुने गए थे राजीव जी की हत्या के बाद, और जब मनमोहन सिंह साहब चुने गए थे, सोनिया गांधी को, को कहा जा रहा था वो प्रधानमंत्री बने, तो दोनों वक्त जो उथल-पुथल होती है तो उसको कैसे आप लोगों ने सब हैंडल किया?
ऐसी कोई बात नहीं थी। श्रीमती सोनिया गांधी जी के लिए सभी ने स्वीकारोक्ति दी थी, लेकिन उन्होंने विनम्रतापूर्वक उस पद को अस्वीकार कर दिया। उसके बाद डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का नाम आया, तो पहले पत्र डॉक्टर मनमोहन सिंह जी से पहले श्रीमती सोनिया गांधी जी के लिए तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर अबुल कलाम साहब को दिया गया, क्योंकि वो पत्र देने वालों में मैं भी था, अहमद पटेल जी थे, और बाद में फिर डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के लिए।
अच्छा अच्छा। सोनिया जी का पत्र दे दिया गया था।
हाँ।
अच्छा, वाह। और फिर बाद में उसको विड्रॉ किया।
हाँ, फिर बताया कि अब निर्णय ये लिया गया।
जी जी। अच्छा, एक और बड़े हाई प्रोफाइल प्रधानमंत्री हैं जिनको हम सब याद करते हैं, राजीव गांधी जी, आपने उनके साथ भी काम किया हुआ है। वो किस टाइप के नेता थे, किस तरीके से काम करते थे?
देखिए, राजीव जी तो एक ऐसे राजनीतिक नेता नेता के रूप में याद किए जाएंगे जिनमें मानवीयता के गुण थे, सहृदयता थी, विनम्रता थी, शालीनता थी, कर्तव्यपरायणता थी और बहुत ही सहज और सरल थे।
तो आपको लगता है उनको समय कम मिला?
बहुत कम मिला।
हाँ। वो जो घटना हुई जब उनकी मृत्यु का समाचार आप सब लोगों को मिला, तो क्या क्या घड़ी थी वो, आप कैसे उसको याद करेंगे?
नहीं, वो तो दिल दहलाने वाली दुर्भाग्यजनक घटना थी। सभी लोग अचंभित थे, व्यथित थे वो सुन सुनने के बाद। किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि जो व्यक्ति कभी किसी का बुरा नहीं सोचता करता, उसके साथ ऐसी घटना हो जाएगी।
पर आपने उनके साथ बहुत काम किया है, बहुत आपका ख्याल रखते थे, आप बार बार बताते हैं।
ये उनका बड़प्पन था, वो सबका ध्यान रखते थे, हम भी उन्हीं में से एक थे।
अच्छा, चलिए पचौरी जी, हम लोगों ने इस कॉलाज पे आपकी बहुत नई पुरानी तस्वीरों को इकट्ठा करने की कोशिश की है। यहाँ आप इंदिरा जी के साथ दिख रहे हैं, यहाँ आप मोदी जी के साथ दिख रहे हैं, आपकी शादी की फ़ोटो भी है।
कमलनाथ जी आपकी शादी में आए थे। जी
वो भी थे, अटल जी भी आए थे।
हाँ। जी जी, अटल जी भी शादी में आए थे।
मैं दिखाऊंगा वो फोटो।
अच्छा अच्छा, सोनिया जी भी आपको बहुत भरोसा करती थी।
ये अभी हाल ही की फ़ोटो है जब उनका प्लेन भोपाल उतरा था विमानतल पे,
ये तारीख याद है आपको?
9 मार्च।
नौ मार्च दो हज़ार चौदह। तो कांग्रेस की इतने लंबे समय तक राजनीति करने के बाद फिर आप जब यहाँ आ गए, क्या वजह रही? कुछ बहुत बड़ा फैसला था आपकी ज़िंदगी का, माने हम सब लोग,
एक नहीं अनेक वजह है, कुछ तो हुआ होगा वरना लोग यूं ही बेवफा नहीं होते।
पर आपकी तो फितरत नहीं है बेवफा होने वाली। <laughs> अच्छा, यदि हम बात करें इस चीज़ की कि आपको जो शुरुआती ज़िंदगी है वो भी बड़ी आसान नहीं रही, बहुत डिफ़िकल्ट लाइफ लाइफ रही है। आपके माताजी पिताजी बचपन में ही गुजर गए थे, फिर आपको बहुत लोगों ने सपोर्ट किया, तो उनमें एक बिंद्रा फैमिली का नाम आता है,
हाँ, मुझे उन्होंने बहुत सहयोग दिया और वो मुझे उनकी जो बेटियां हैं वो मुझे राखी बांधती,
रीटा दीदी। एक और नाम आता है ज्योति दीदी।
वो मेरी भांजी है।
अच्छा अच्छा, तो सब लोगों ने आपको बहुत सपोर्ट किया। समय विवेक हैं, ये हमारे एंकर हैं और आपसे सवाल पूछेंगे।
आप मध्य प्रदेश के ब्राह्मण नेताओं में से वरिष्ठ नेता गिने जाते हैं। ब्राह्मणों को लेकर इस देश में सवाल पूछा जाता है कि उनको क्या मिल रहा है, क्योंकि इस देश में अभी लड़ाई आरक्षण को लेकर सियासत हो रही है, तो ब्राह्मणों को क्या मिल रहा है, इसका जवाब suresh pachouri जी क्या देना चाहेंगे?
देखिए, जहाँ तक आरक्षण का प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर जी ने भारतीय संविधान में जो व्यवस्था की है वो उचित व्यवस्था है।
जी।
और जहाँ तक प्रतिभा का सम्मान होना चाहिए उस आधार पर समय-समय पर आ, लोगों को सम्मान मिला है। चाहे हम याद करें पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को, वेंकटरमन जी को, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी को, या प्रणब मुखर्जी साहब को, या अटल बिहारी वाजपेयी जी को, तो इनको समय समय पर सम्मान मिला है। तो ये ब्राह्मण होने के नाते नहीं मिला है, ये इनकी प्रतिभा थी, उस आधार पे मिला है।
मध्य प्रदेश में सर कभी कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री अब आने वाले दिनों में बन पाएगा?
देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि सक्षम और सुयोग्य मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में बने, जिसके नेतृत्व में प्रदेश विकास के द्वार पर दस्तक दे। पहले भी यहाँ श्यामाचरण जी, रविशंकर शुक्ल जी, मोतीलाल वोरा जी, शिवराज सिंह चौहान जी, कैलाश जोशी जी मुख्यमंत्री रहे हैं और अभी डॉक्टर मोहन यादव जी एक अत्यधिक परिश्रम करने वाले मुख्यमंत्री हैं और जिनके मन में ये तमन्ना है कि ये प्रदेश तरक्की करे, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में जिनके हाथ में भी बागडोर होगी वो इस प्रदेश का विकास करे। मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना।
हम लोग आंकड़ा देखें तो 2008 में तो आप भी मुख्यमंत्री बनने के बहुत करीब पहुंच गए थे।
देखिए, मैं वो सपना तो नहीं देख रहा था, लेकिन ये बात ज़रूर थी कि 2003 में जो 38 सीट थी वो बढ़ा के बहत्तर तिहत्तर हुई थी
एक इकहत्तर हो गई थी, तैंतीस ज़्यादा ले आए थे आप कांग्रेस ने,
और चार लोकसभा की सीट थी जो बढ़ के 12 हो गई थी। कई फैक्टर थे, मैं उन फैक्टर्स पे नहीं जाना चाहता हूँ। एक दिन पहले मुंबई ब्लास्ट हुआ था 26/11, और भी कई रीजंस थे।
मगर कांग्रेस उतने करीब सरकार बनाने के फिर कभी नहीं आ पाई
ठीक है,
और अब तो आप ही यहाँ गए, अब
बीती ताही बिसार दे।
फिर आगे की सुध ले। ये सर हमारे अंचल शुक्ला जी हैं, डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं, आपको आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं।
अ, सर मेरा सवाल यही है कि छात्र राजनीति से आप लोग निकले हैं और अब छात्र राजनीति कॉलेजों में चाहे वो चुनाव हो, ये सारी चीज़ें थम सी गई हैं, तो आपको क्या लगता है कि अच्छे राजनेता छात्र जीवन से राजनीति करके
भाई मेरा तो बहुत स्पष्ट इस बारे में सोचना है, क्योंकि मैं खुद स्टूडेंट पॉलिटिक्स से एक्टिव पॉलिटिक्स में आया हूँ। तो स्टूडेंट्स यूनियन के चुनाव होना चाहिए। छात्र राजनीति के जरिए छात्र नेता उभर के सामने आते हैं।
अ, राजनीति में काफ़ी लंबे समय से हैं, बड़ा लंबा अनुभव भी है आपका। एक राजनेता के लिए वो सबसे कठिन समय कौन सा होता है, जब वो कुर्सी में कुर्सी में होता है या कुर्सी से बाहर होता है तब भी, या फिर कुछ और ऐसा समय आता है कि जब लगता है कि राजनीति में आके हमने गड़ब- गलती कर दी?
वो राजनीति ही नहीं जो हर परिस्थितियों का सामना करना ना जाने, तो चाहे अनुकूल परिस्थिति हो या प्रतिकूल परिस्थिति हो, उसका सामना करना आ, हर नेता का एक धार्मिक कर्तव्य रहता है। तो इसलिए मैं उसे ही राजनेता कहूँगा जो हर परिस्थितियों में काम करना जाने, चाहे वो सत्ता में हो चाहे सत्ता से बाहर हो।
कांग्रेस में लंबे समय तक आप रहे, कांग्रेस में रहते हुए बड़ी जिम्मेदारियों का भी निर्वहन आपने किया और ऐसे में भारतीय जनता पार्टियों की जिन नीतियों के खिलाफ रहे आप, विरोध करते रहे, अब भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद कैसे उनसे अ, अ, समझौता कर पा रहे हैं या कैसे उसको अपना पा रहे हैं?
मैंने कहा ना कि परिस्थितियाँ जब बदलती हैं और हर राजनीतिक पार्टी जब अपना स्टैंड बदलती है तो फिर वो बातें लागू नहीं होती।
जी।
जैसे आध्यात्मिक अभ्युदय की बात है, अयोध्या में भगवान श्री राम मंदिर से संबंधित प्राण प्रतिष्ठा समारोह के आयोजन की बात है। मैं स्पष्ट रूप से इस बात का पक्षधर रहा कि उस प्राण प्रतिष्ठा समारोह के आयोजन में कांग्रेस को शामिल होना चाहिए। अगर मुझसे अब पूछा जाए कि उस समय तो स्टैंड कांग्रेस पार्टी का ऐसा था, नहीं। मैं ब्रजेश जी जिस ज़िले के हैं, मैं ब्रह्मलीन जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद जी महाराज का दीक्षित शिष्य हूँ। महाराज जी का हमेशा, चाहे वो राजीव गांधी जी के पास, चाहे सोनिया जी के पास, चाहे राष्ट्रपति के पास गए, तो ओपन स्टैंड रहा कि अयोध्या में भगवान श्री राम जी का मंदिर बनना चाहिए और उनके दीक्षित शिष्य के नाते मेरा भी यही स्टैंड रहा। तो कोई मुझसे पूछे कि जब ये नीति थी अब है, मेरी शुरू से जो धारणा रही आध्यात्मिक विषयों में वो आज भी है।
ऐसा सुनते हैं हम लोग कि पीवी नरसिम्हा राव जी के समय बहुत करीब पहुंच गया था राम जन्मभूमि विवाद का सुलझाना, उस समय क्या गतिविधियां चल रही थी?
उस समय चारों शंकराचार्यों का एक चतुष्पीठ सम्मेलन था, हुआ था और स्वामी स्वरूपानंद जी महाराज को ये जिम्मेदारी दी गई थी और मैं पीछे की व्यवस्था में था। तो आप सही, आपको जानकारी है, उस समय लगभग निर्णय की स्थिति में थे, लेकिन अब कई बातें हुई जो फलीभूत नहीं हो पाई, वो दुर्भाग्यजनक।
वैसे ही कोशिश फिर चंद्रशेखर जी ने भी की थी, आप भी उनके कहा जी हाँ कि राम मंदिर लग रहा था कि मा, मामला सुलझ जाएगा, राम राम मंदिर वाला विवाद, फिर क्या हो गया सर?
चंद्रशेखर जी के समय भी ये स्थिति आई तो उस समय भी हाँ। रही कुछ बातें जो क्रियान्वित नहीं हो पाई, वरना दोनों समय ये लगभग तय होने की स्थिति में थी।
कि राम मंदिर विवाद सुलझ जाना। अच्छा, आप चंद्रशेखर जी के साथ भी आपने करीबी रही है आपकी, तो उनको कैसे याद करते हैं?
चंद्रशेखर जी बहुत स्पष्ट सोच वाले थे। आप याद करिए, पार्लियामेंट में जब लोगों ने कहा कि आपके इन इन पूंजीपतियों से संबंध हैं, इन इन सहकारी नेताओं से संबंध हैं और उन पर ये आरोप लगे हैं, तो उन्होंने कहा मेरे संबंध हैं और रहेंगे। तो वो जिनसे ताल्लुक़ रहे हैं वो स्पष्ट रूप से उसे स्वीकार करते रहे। दूसरा, उनका किसी भी विषय में निर्णय लेने में बहुत बेबाक तरीके से वो निर्णय लिया करते थे।
इतने लंबे पॉलिटिकल करियर में या आपकी शुरुआत की बात करें तो किस नेता ने आपको बहुत ज़्यादा प्रभावित किया? अर्जुन सिंह जी के साथ भी आपने बहुत काम किया है।
देखिए, अर्जुन सिंह जी बहुत पढ़े लिखे राजनेता के रूप में याद किए जाते रहेंगे। मध्य प्रदेश के एक ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में उन्हें जाना जाएगा जो संवेदनशील रहे और हर एक का एक अलग-अलग समय होता है। जैसा मैंने कहा कि आज मैं कहूँ कि आज ये सही है और वो सही नहीं है, समय के हिसाब से सब सही थे।
सर, आप पढ़ाई लिखाई की बात कर रहे हैं, आपने बीए की, बीई किया भोपाल के मैनिट से या एमएससीटी से, उस वक्त की बहुत बड़ी पढ़ाई थी, मगर वो आप चाहे तो बढ़िया इंजीनियर बन सकते थे, आपने पॉलिटिक्स क्यों चुनी?
देखिए, मैं इंजीनियरिंग में जब स्टूडेंट था उसी समय राजीव गांधी जी के संपर्क में आया और उनसे प्रेरित होकर मैंने फैसला लिया कि मैं राजनीति में रहूं। और मैं 84 में मध्य प्रदेश यूथ कांग्रेस का प्रेसिडेंट उन्हीं की पहल पर बना दिया गया। फिर मैं ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस का जनरल सेक्रेटरी रहा, ट्रेनिंग प्रोग्राम इंचार्ज रहा और फिर समय के हिसाब से आप मेरे प्रोफाइल देख सकते हैं, चाहे वो मैं मिनिस्टर रहा, चाहे मैं सेवा दल का चेयरमैन रहा, जबकि सेवा दल का चेयरमैन कांग्रेस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कांग्रेस प्रेसिडेंट रहता है।
अध्यक्ष होते जी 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 जी।
और फिर मैं प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष रहा। फिर कांग्रेस की जो research एंड प्लानिंग कमेटी रहती है स्ट्रेटजी वगैरह बनाने के लिए, फिर मैं उसका कन्वीनर रहा।
सर, इतना लंबा पॉलिटिकल करियर, चार बार के आप राज्यसभा सांसद, दो बार केंद्रीय मंत्री, पीसीसी चीफ, ऐसा कुछ नहीं बचा जो आपके सामने आपको उपलब्धि के रूप में हासिल ना हुआ। फिर आपने जिस तरीके से अचानक पार्टी बदली तो लोग हैरत में पड़ गए, सुरेश भाई को अब और क्या चाहिए।
2010 के बाद की स्थिति पर गौर करिए कि suresh pachauri घर में क्यों बैठाल दिए गए थे। 2009-10 के बाद 2023-24 तक काम करने वाले व्यक्ति को घर में बिठाल दिया जाए। पद मैंने नहीं मांगा था, लेकिन ये था कि मैं काम करने वाला व्यक्ति हूँ, मुझे कोई ना कोई काम दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें उद्वेलित करने वाली थी, मन को विचलित करने वाली थी। तो न मैं उस समय यहाँ पद मांग रहा था जब मैं कांग्रेस में था, और अब भाजपा में हूँ तो मैं बगैर किसी शर्त के आया हूँ, न मैंने यहाँ कोई पद मांगा है। सार्वजनिक रूप से मेरे से जब पूछा गया तो मैंने स्पष्ट कहा कि मुझे किसी पद की चाह नहीं है।
मगर आपके चाहने वाले अब उनको लग रहा है कि आपको जल्दी राज्यपाल बना दिया जाएगा कहीं का।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये काल्पनिक बात है।
सब इस समय तो बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है, चाहे मध्य प्रदेश की बात करें या देश की बात करें, तो आपको लग रहा है कांग्रेस का आने वाले दिनों में कोई फ्यूचर है?
मध्य प्रदेश में तो मुझे नहीं लग रहा, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं आज कांग्रेस में नहीं हूँ, लेकिन जो मध्य प्रदेश में इस स्थिति है और कांग्रेस का काम करने का ढंग है, उसको दृष्टिगत रखते हुए मैं बहुत स्पष्ट रूप से कह रहा हूँ कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस का भविष्य उज्जवल नहीं है।
राहुल गांधी जी को कैसे देखते हैं आप? आपने उनके पिताजी के साथ क्या काम किया, उनकी दादी के साथ काम किया और अब राहुल गांधी, कितना फ़र्क दिख रहा है या किस रूप में आप देखते हैं?
देखिए, मैंने नज़दीकी से अगर सबसे ज़्यादा किसी के साथ काम किया है तो वो राजीव गांधी जी के साथ और श्रीमती सोनिया गांधी जी के साथ काम किया है। इंदिरा जी को मैंने काम करते हुए बहुत थोड़े समय दिल्ली में देखा है, क्योंकि मैं अप्रैल 84 में दिल्ली मेंबर पार्लियामेंट के रूप में पहुंचा और दुर्भाग्य से उनकी निर्मम हत्या नवंबर 84 में हो गई। उससे पहले यदा कदा हम कभी मिलते थे जब दिल्ली जाते थे 75 से 80 के बीच में, तो वो उनका काम करने का ढंग, मिलने का ढंग एक अच्छा था, अलग था। लेकिन राजीव जी के साथ और श्रीमती सोनिया गांधी जी के साथ जो अनुभव रहे, मैंने बहुत नज़दीक से आ, उन्हें काम करते हुए देखा है और मैं उससे प्रभावित भी रहा हूँ।
जी। सोनिया जी के बारे में लोग बहुत सारी बातें कहते हैं कि वो ऐसी लीडर हैं, आप किस किस तरीके के लीडर के रूप में देखते हो आप उनको?
देखिए, अब मैं बहुत ज़्यादा विस्तार से नहीं कहना चाहूँगा, मैं केवल यही कहना चाहूँगा कि कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में उन्होंने बहुत मेहनत से काम किया है और पार्लियामेंटेरियन के रूप में भी उन्होंने एक सफल भूमिका अदा लोकसभा में की है।
इतने लंबे अनुभव के बाद कुछ किताब वगैरह लिखने का आपका मन नहीं है? बहुत करीब से आपने बड़े-बड़े नेताओं को देखा है, हैं?
नहीं, मेरा मेरा कोई नहीं, मेरा
जिन नेताओं को हम लोगों ने सिर्फ नाम ही सुना है, ऐसा नहीं।
नहीं नहीं।
सर ये बताइए, इतने लंबा politics है, आप लोग रात दिन बिजी रहते हैं, politics से जब थोड़ा बहुत वक्त मिलता है तो फिर क्या करते हैं या किस चीज़ का शौक है आपको?
थोड़ा समय मैं पढ़ाई के लिए निकालता हूँ अभी भी, कुछ समय मैं परिवार में देता हूँ, कुछ समय अपने जो नॉन पॉलिटिकल फ्रेंड्स हैं उनके साथ मैं बिताता हूँ।
गाना, फिल्में, संगीत,
दुर्भाग्य से फिल्म देखने का मुझे शौक नहीं है, आ, लेकिन मैं अपने आप को बिज़ी किसी न किसी रूप में रखता हूँ।
खेल वगैरह का, sports वगैरह का?
खेल में जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था तो क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल मैं खेलता था और मैं यूनिवर्सिटी की भी टीम में रहा, स्टेट लेवल की भी टीम में रहा और एज मेंबर पार्लियामेंट में वहाँ पार्लियामेंटेरियंस की भी टीम में रहा।
अच्छा, आप तो लंबे समय तक संसदीय कार्य मंत्री रहे हैं। संसदीय कार्य मंत्री का काम बहुत लोगों को को एडजस्ट करना होता है, उसमें बड़ी शेरो शायरियाँ भी काम आती हैं, तो आपको याद नहीं कोई शेरो शायरी किसी ने आपको प्रभावित किया?
नहीं, शेरो शायरी चूँकि भोपाल का हूँ तो मुझे शौक़ था, मुक्तक का शौक़ था, गीत का शौक़ था।
जी,
तो
किसी शायर ने आपको बहुत प्रभावित किया हो, उसकी कोई गज़लें, कोई लाइनें जो आपको अक्सर याद आती हो? बशीर बद यहीं।
कई बार जो है संघर्ष की बात आती थी तो मैं अपने साथियों के बीच में कहता था कि रात कातिल है तो सूरज की किरण फूटेगी, रात कातिल है तो सूरज की किरण फूटेगी, वक्त मुनसिफ है तो ये दौर सितम बदलेगा। तो अपने साथियों से मैं कहता था वो दौर जो है अभी का ये भी बदलेगा, निराश मत होइए, काम करते रहिए।
क्या बात है, बहुत सुंदर। तो दौर बदलेगा, बदलते दौर के बहुत बड़े बड़े पॉलिटिशियंस होते हैं। हमारे साथ अभी हमने वक्त बिताया BJP के वरिष्ठ नेता, पहले कांग्रेस में लंबे समय तक जिन्होंने वक्त गुजारा suresh pachouri जी के साथ। तो वक्त सर बहुत कुछ बदल गया है, आपने पार्टी भी बदल ली है, एक नया दौर देख रहे हैं। तो उम्मीद की जानी चाहिए कि आपको जिस तरीके से आपने एक लंबा सुदीर्घ जीवन राजनीति का जी जिया, आगे भी आपके साथ ऐसे ही बढ़िया वक्त गुजरे और आप ऐसे ही स्वस्थ प्रसन्न रहें और अपने राजनीतिक अनुभव से हम सबको भी इनरिच करते रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे गेस्ट इन न्यूज़ में आए सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you very much, thank you.
Guest in news में फिलहाल इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाज़त, अगली बार फिर आपकी मुलाकात किसी बड़ी शख्सियत से करवाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।